आज क्योंकि प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की आज पुण्यतिथि है, उनको श्रद्धा सुमन अर्पित अर्पित करते हुए ये कामना करता हूँ कि देश विकास की राह पर आगे बढ़े और जिस तरह की सोच के साथ आज़ादी के बाद प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस देश की तरक्की के लिए जो आयाम स्थापित किए, उनके साथ आज हम लोग पचहत्तरवां अमृत महोत्सव मना चुके हैं। लेकिन इस देश में जिस तरह की राजनीति चल रही है, उस राजनीति में मुझे एक बात ये समझ नहीं आ रही है कि सरकारें दस-दस साल भी रही, पंद्रह-पंद्रह साल भी रही, लेकिन कभी नौ वर्ष मनाए जा रहे हैं, कभी छह वर्ष मनाए जा रहे हैं। और उसमें ये कहना कि हम किसान सम्मान राशि की बात कर रहे हैं, हम उज्ज्वला योजना की बात कर रहे हैं, और देश आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के हाथों में आज विश्व मान पटल पे बहुत उसकी सराहना हो रही है। इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि हिंदुस्तान पहले से एक बड़ी ताकत रही है और हिंदुस्तान को विश्व मान पटल पे जिस तरह का अधिमान मिलता रहा है वो पूर्व के वर्षों में भी मिलता रहा है और अभी भी मिल रहा है। लेकिन बार-बार ये कहना, अगर कांग्रेस का कोई नेता अगर कोई बात ये करता है कि इस देश में क्या हो रहा है तो वो देशद्रोह है। अगर स्वयं कोई बात बाहर के देशों में जाके कही जाती है तो वो मुझे लगता है कि वो देश हित में ऐसी बात नहीं है और बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है। आज किसान, अगर किसान हितैषी पिछले नौ वर्षों वाली जो सरकार है वो अगर केंद्र की सरकार किसान हितैषी होती तो वो एक साल बारह दिन वहाँ सड़कों पे कड़कती धूप में, बारिश में, सर्दी में सड़कों पे नहीं बैठते। अगर ये सरकार आम जनमानस की हितैषी होती तो उज्ज्वला योजना के तहत आज जिस आंकड़े को बताया जा रहा है कि ग्यारह करोड़ लोगों को उज्ज्वला योजना का फायदा मिला है, आज बारह सौ रुपए का गैस का सिलेंडर खरीदना उनके बस से बाहर है। और हम ये कहना चाहते हैं कि देश में, देश में आज जरूरत है उन सरोकारों की, उन जो हमारे आम जनमानस से जुड़ी जो समस्याएँ हैं उनके ऊपर बात करने की। और जब से सरकार बनी है तब से हथौड़े पे हथौड़ा, कभी नोटबंदी का हथौड़ा, कभी अब दो हज़ार नोट को बंद करने की बातें हो रही। तो मुझे ऐसे लगता है कि ये कुछ एक चीजें ऐसी हैं जो देश हित में न करते हुए हम लोग इस हर वर्ग को साथ लेके हम आगे बढ़ने की बात करें। आज, आज बेरोजगार युवा परेशान हैं कि किस तरह से उनको नौकरियाँ, जो दो करोड़ नौकरियों की बात की थी, आज उसका आंकड़ा तो किसी ने पेश नहीं किया। लेकिन उज्ज्वला योजना के तहत जिन महिलाओं को वो सिलेंडर मिले, जिन परिवारों को सिलेंडर मिले, किसान सम्मान राशि जो छह हजार रुपया प्रति वर्ष देने की बात हो रही है, आज आम किसान मर रहा है, लेकिन जब यूपीए सरकार ने अस्सी हजार करोड़ के कर्जे किसानों के माफ किए गए तब तो कोई नहीं बोला, तब विपक्ष ने कहा कि ये तो तिजोरी पे बहुत बड़ा डाका है। लेकिन आज आज जिस तरह से तिजोरी पे बड़े-बड़े घोटाले हो रहे हैं वो बड़े चिंता का विषय है और खेदजनक है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal dot kesari.